हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो यह चनल लेजे वोकेब जहाँ पर आपको मिलती है वोकेब on daily basis और ऐसी वोकेब यहाँ पर आपको मिलती है जिनने आप daily life में use कर सको और अपने communication को जबदस और impressive कर सको तो फ्रेंट्स चलिए दिखते हाज हमारे पास ऐसी कौन सी वोकेब है जिनन जो एक noun है चलिए देखते हैं इसके examples देखते हैं meaning और भी clear होगी Are you moron? Why did you put salt in sweet dish? क्या तुम मूर्क हो? तुमने sweet dish में मीठे में salt क्यों डाला है? Second example है Don't think that he is moron, he is very smart with the brain यह मत सोचो कि वो मूर्क है वो बहुत smart है अपने दिमाग से Third example है Feed this thing in your mind that consumer is not moron यह चीज़ दिमाग में बठा लो कि जो ग्रहाग है वो मूर्क नहीं है Friends, आज का बढ़ता मूर्क जिनने English में कते हैं moron जो एक बहुत ही advanced word है Use करो, use करोगे तो ही आपकी communication best होगी, जबदस्त होगी मैं आप से मिलता हूँ नए वीडियो में तब तक लिए अपना ध्यान रखो Bye Bye, Take Care and All the Very Best My Friends